दोस्तो हर व्यक्ति का अपने जीवन में कभी ना कभी एक बार थाने पुलिस या कोट कचेरी से वास्ता पढ़ता जरूर है और जब उसका वास्ता पढ़ता है तो वो घबरा जाता है हाथ पमफूल जाते हैं उसके हाला कि ऐसा होना नहीं चाहिए और ऐसा होता है सिर्फ इसलिए तो कि आपको कानूनी जानकारी नहीं और हम लोग जो ऐसी वीडियो लेकर आपके लिए आते हैं जहां आप कानूनी जानकार बनाते हैं और अगर हमारी वीडियो भी अगर आप लगातार देख रहे हैं तो कम से कम ये तो confirm है कि आप इंचियों से डरोगे नहीं दोस्तो आज अपने इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर मान लीजिए आपकी गवाही होनी है किसी भी कोट में कोई भी या किसी भी तरह की अगर गवाही है आपकी कोट में और आपने कुछ बाते अगर ध्यान रखी तो उस गवाही को बहुत अच्छे से आप दे भी पाऊगे बनाता है या फिर सामने वाले वकील साहब ऐसा दबाब बनायते हैं या फिर कई बार क्योंकि आपके लिए नई चीज़ होती है वो आप फसकर रह जाते हैं वहाँ अपनी बातों को बोल नहीं बाते हैं तो जो मैं आज आपको दस बाते बताऊंगा क्या क्या गलती हैं पर इस वीडियो के साथ नमस्कार दोस्तों फिर एक बाद स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर इसका नाम है fight for true मेरा नाम है विरिंदेवन दोस्तों गवाही देना कोई आर्ट नहीं है या फिर गवाही देना कोई ट्रेनिंग नहीं है क्यो तो क्या करना चाहिए यह गवाही देने किसी भी कोट में आप गए है सबसे पहले कम से कम बोले जितनी बाते पूछी गई उतनी ही बातों को कम से कम शब्दों में खतम करें जो चीज़े आपकी favor की हूँ चीजों को elaborate करोगे चीजों को detail में बताओगे चीजों को समझाने क की कोशिच करोगे कई बार आपके मूँ से वो बाते निकल जाती है जो कोट में आपको नहीं बोलनी चाहिए और अगर आप ऐसी बाते जागर कोट में बोल देते हो जो आपको नहीं बोलनी चाहिए तो कोट में वो बाते तिलका ताड़ बन जाती है वो आपके अगेंस्ट आप गुसा दिलाया जाएगा, कई बार ऐसी बात बोली जाएगी, आपको बुरी लग सकती है, कई बार बहुत प्यार से आप से सवाल पूछेंगे, जैसे आपको लगेगा आपके फेवरें बोल रहे हैं, तो आप जब भी कभी वकील साहब के जो भी कोई सवालों के जवाब दे रहे हैं, तो जवाब आप दीजिए जजज साहब को, जजज साहब को देखिए, महापर उनको जवाब दीजिए, जरूरी नहीं के उन वकील साहब को ही आप जवाब देंगे, जो सवाल उन्होंने पूछा है, आप जजज साहब को देखिए, जजज साहब को जवाब द तबी को बता दूँ, तोड़ी सी और बाते आपको बता दूँ, कि कभी भी जब गवाईया होती है, गवाई जब दी जाती है, तो में दो पार्ट्स होते हैं गवाई के, गवाई के दो पार्ट्स क्या होते हैं, एक होता है चीफ, एक होता है क्रॉस, चीफ किसे बोलते हैं, जो आपने वहाँ पर अपनी statement पूरी लिखवा दी, उसको बोलते है chief, और अब जो सामने वकील साहब आप से cross कर रहे हैं, जिसकी बात में आपको बता रहा हूँ, गवाई आप देंगे जो सवाल जवाब court में होंगे, इसको बोलते है cross, तो cross कर रहे हैं, और इस chief के भी दो त state के अमामले होते हैं, उसमें जाकर आप chief भी देते हो, और जाकर ओरली ही आप से सवाल जवाब पूछे भी जाते हैं, तो यहाँ पर chief के भी दो तरीके होंगे, जो मैंने आपको बताया अभी एभी, chief के दो क्या होंगे, एक तो written statement हो सकती है, दूसरा आपका oral हो सकता है, इ इनमें से अगर आप गलती करते हो, पूचा जा रहा है कुछ और जवाब आप दे रहे हैं कुछ, तो अपनी statement में आप खुदी फसकर महाँ पर रह जाओगे, दोस्तो तीसरी बात आती है reading of statement, reading of statement में आप ये समझ लीजिए, कि कोई भी statement आपने दी, मतलब statement आप देने court में गए हैं जो भी statement को, तो उसको आप पहले चाहें, तो court में जाकर बोल सकते हैं कि मुझे वो पढ़ना है, जैसे आप गवाई देने गए हैं, मामला आयाट 6-7 साल के बाद, अब आपको पूरी बाद तो डंग से याद नहीं, थोड़ी बोद याद है, तो अब वहाँ पर demand क काम करता है, जहांपर refreshing of memories की बात की गई है, तो तीसरा point आप याद रखें, कि बातों को आप read कर सकते हैं, ऐसी कोई problem नहीं, चोथी बात, दोस्तो fourth point बहुत काम का आपके लिए हो सकता है, कि गवाई की तयारी, जो कराई जाती है, दोस्तो किसी भी चीज में rehearsal कराई जाती ह वकील साहब अगर आपको सई से train करते हैं, तो आप बहुत अच्छे से गवाई आप दे भी पाऊगे, वकील साहब आपको अपने office बुलाएंगे, या अपने chamber में बुलाएंगे, कहीं पर भी बुलाते हैं, आप बैठ कर उसी पूरे मामले को दुवारा से start करें, और सवाल जो पूछने हैं वकील साहब, उसका जवाब आप अच्छे से देंगे, गवाही आपकी बहुत अच्छी होगी, बस आपके वकील साहब ने आपको अच्छे से train किया हो, क्योंकि जो कोट में क्या क्या सवाल पूछे जाएंगे, प्रोसीडिंग्स क्या होते हैं, उसके जो सामने वाला हमारे सवालों में फस जाता है, और फिर वो वही बोलना शुरू कर देता है, जो हम उससे बुलवाना चाहते हैं, तो इस बात को अब ध्यान रखें, आपके वकील साहब, आपके ट्रेनिंग, आपके तियारी अच्छे से कराएं, दोस्तों, पांच फिर पहले ही सुप्रीम कोर्ट की गैडलाइन्स पियाए की सभी कोर्ट में जिस भाषा में, जिस तरीके से लिखवाई जाए अपनी गवाही, उसी भाषा में आप लिखेंगे, हाला कि होता क्या है, आपने बोला कुछ हिंदी में महापर लिखा जा रहा है, इंगलिश में, तो आपके वकील सहाब अगर वहाँ पर नहीं है, तो बातों के मतलब दूसरे निकाले जा सकते हैं, तो प्रॉबलम होती है, आपको वकीलों के साथ, जो आपके वकील सहाब है, उनके सामने ही गवाही देनी चाहिए, ताकि धंग से पढ़कर वो उस चीज को अप्रूट कर सके और तभी वो चीज आगे बढ़ सके, क्योंकि जो आप लिखवा रहे हैं, उसका आपको पता होना चाहिए, क्योंकि बहुत जगा पर तो ऐसा है कि वहाँ पर अभी इतनी ज़्यादा जो टेक्निलोजी वेड़मास नहीं हुई है, तो आज भी वहाँ पर लेखागार, होता है ऐसी जगाओ पर, जहाँ पर के हाथ से लिखे जाते हैं, इस बात का ध्यान रखें, कोई भी गवाही आप दे रहे हैं, उसको अच्छे से ढंग से आप पढ़ें, जैसे जैसे वो लिख रहे हैं, कोई भी गलती है, उसी वक्त आप रोक दें, और अगर वो बात नही जब पहुचता है कोट में, तो आपके वकील साहब तो नहीं पोचे, पर आपने वहाँ गवाही शुरू कर दी, मतलब आपको लगता है कोट जो बोल रहा है, वो करना ही पड़ेगा, कोट ने बोला आप यहाँ पर आ जाओ, आप कटकरे में खड़े हो जाओ, आप कटकरे म नहीं आएंगे, तब तक मैं अपने गवाही नहीं दूगा, चाहे कोई कितना भी आपके साथ फोर्स करें, आपके भी अपने बहुत सारे लीगल राइट्स हैं दोस्तों, आप दरे नहीं, घबराएं नहीं, दरने की जरूरत नहीं है, आपके वकील साहब आपके साथ खड आपने उसको आगे बढ़ने दिया, तो दोस्तों वो एक करेक्शन आपके पूरे केस को तहस नहस कर सकता है, पूरे केस को मामला खराब हो सकता है, तो बहतर है, कहीं पर भी आपने कुछ भी लिखवाया, कोई भी किसी तरह की गलती हो, उसी वक्त उसको ठीक रहे, ताकि आ आगे तक वही जाए, जो आप लिखवाना चाते हैं, दोस्तों आठवे पॉइंट में आपको बोलना चाहूँगा, कभी भी आप गवाही देने के लिए गए हैं, तो अकसर ऐसा होता है कि कोट का महौल ही ऐसा होता है, कि आप डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, दोस्तों किसी भी तरह से दवाब में आना नहीं है, अगर आप दवाब में आ गए तो आपका मामला खराब हो जाएगा, प्रॉब्लम हो सकती है, बिल्कुल भी घबराएं नहीं, बिल्कुल भी आप डरें नहीं, जो चीजे आप बोलने गए हैं, वही बाते आप बोलें, किसे के दवाब में आएं, चाहे सामने वाले वकील साहब हो, चाहे जद साहाब हो, यह दो कोई भी हो, हो सकता है, आप पोजिट पार्टी आप 2500 बनाए आप दवाब में आना नहीं है, अगर आप दवाब में आ गएं, तो आपके सारी की सारी जो स्केटमेंट आप गलत दे दोगर गलत देने से सामने आपके केस पर बहुत फर्क पड़ सकता है, इस बात कभी आप ध्यान रखें, नुवा पॉइंट दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब भी आप गवाही देते हैं, गवाही आपने दी, हालकि सब वकीलों के लिए भी यह चीज बहुत जरूरी है नए आप अकील साहब हो law student है तो आप इन चीजों को जरूर देखें, ध्यान दे इस बात को आप, कि आपने कोई भी गवाही करवाई, पूरी गवाही अब अपकी हो चुकी है, तो उसकी उसी वक्त आप uncertified copy ले सकते हैं, uncertified से पहले sign करेंगे आप, उस पर भी मैं अभी आउंगा, कैसे आप sign करेंगे, कि यह नवा पॉइंट है, मैं आपको बता रहा हूँ कि आप uncertified copy, जरूर उसी वक्त आप ले ले अपने गवाही की, आप copy मिल जाएगी, आप copy ले, उसको ढंग से आप पढ़ें, कोई correction तो नहीं, कोई गलती तो नहीं, और एक evidence की तरह या फिर एक फाइल में record की तरह भी यह काम करेगा, आप अगर वकील सहाब या आगे जाकर आपको यह बहुत काम आने वाली चीज़ है, आप गवाही है, तो भी अपने पास वो copy रखें, आपने क्या बोला है, वो आपका अधिकार है, कोट उसी वक्त आपको दे देगा, आपक चीज़ ऐसी तो नहीं, जो आपने बोली कुछती पर हो गई कुछ और अगर ऐसा है, तो उसी वक्त उसका objection करें, उसको ठीक करवाएं, और objection हो भी जाए तो sign मत करें, अगर आप sign मार देंगे तो final हो गया, फिर तो आपकी गवाही आगे चली गई, वो एक evidence बन चुका है, पर sign ना करें, ऐसे sign आप तभी करें, जब आप उसको अच्छे से पढ़ लें, अच्छे से आपको समझ आजए, दोस्तों मैं उमीद करता हूँ, जो मैंने आज आपको बताया, गवाही के बारे में कुछ चीज़े, बहुत डिटेल में नहीं गया हूँ, कुछ चीज़े ब करें, हम आपको उसका रिप्लाइज जरूर करेंगे, और दोस्तों हमारी इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा अपने दोस्तों परिजन परिवार में शेयर करें, ताकि वो भी अपने आपको कानूनी जानका बना सकते, बहुत बहुत शुक्त है दोस्तिन ने बाद, हमा झाल